कैसे हैं? I hope आप अच्छे होंगे। तो बच्चों, आज हम विषय Hindi विषय Hindi में कक्षा तीन के लिए पाठ ग्यारह, मीरा बहन और बाघ बाघ के प्रश्न उत्तर करेंगे। तो प्रश्न उत्तर करने के लिए आप वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक ध्यान से देखेंगे। तो चलते हैं वर्कशीट की ओर। विषय Hindi, पाठ ग्यारह, मीरा बहन और बाघ। आप इसी तरीके से अपनी कॉपी में हेडिंग डालेंगे और ये काम कॉपी में करेंगे और इन प्रश्न उत्तरों को ध्यान से सुनेंगे और इनको याद भी करेंगे। नाम, तिथि, डेट, तिथि का मतलब होता है डेट, कक्षा तीन और उसका सेक्शन जरूर लिखना, ठीक है। प्रश्नों के उत्तर लिखो। प्रश्न एक, मीरा बहन का जन्म कहाँ हुआ था? उत्तर, मीरा बहन का जन्म इंग्लैंड में हुआ था। मीरा बहन का जन्म इंग्लैंड में हुआ था। प्रश्न दो, मीरा बहन किसके विचारों से प्रभावित थी? उत्तर है, मीरा बहन महात्मा गांधी के विचारों से प्रभावित थी। प्रश्न तीन, बाघ की खबर पूरे गांव में फैल गई कैसे? बाघ की खबर पूरे गांव में इसलिए फैल गई क्योंकि गांव छोटे व कम आबादी और आपस में भाईचारा होने के कारण ही तुरंत बात फैल जाती है। बाघ की खबर पूरे गांव में फैल गई कैसे? बेटा, जब बाघ की खबर सबने सुनी तो गांव छोटे-छोटे होते हैं और उनमें आपस में बहुत भाईचारा होता है, प्रेम होता है, तो छोटी सी भी बात गांव में होती है तो वो पूरे गांव में जल्दी से फैल जाती है, इसलिए बाघ की खबर भी जल्दी से गांव में फैल गई। तो बेटा ये तीन, तीन क्वेश्चन ये हो गए। अब नेक्स्ट पे चलते हैं। लोग मीरा बहन के पास पहुंचे क्यों? जो लोग थे सारे गांव वाले, वो मीरा बहन के पास क्यों गए अपनी परेशानी लेके? तो अब उत्तर है, लोग, लोग मीरा बहन के पास अपनी परेशानी बताने गए थे। उन्हें यकीन था कि मीरा बहन उनकी समस्या का कोई ना कोई हल निकाल लेगी। प्रश्न पाँच, पिंजड़ा बिना बाघ के बंद हो गया क्यों? जब गांव वाले पिंज-, पिंजड़े को देखने के लिए गए थे कि उसमें बाघ अंदर कैद हो गया कि नहीं कैद हो गया, तो उसको जब देखा तो वो बिना बाघ के ही पिंजरा बंद हो गया। तो वह सोचने लगे कि कैसे, तो पिंजड़ा बिना बाघ के ही बंद हो गया क्योंकि मीरा बहन ने उसे रात में जाकर बंद कर दिया था। ठीक है बेटा, तो ये पांच प्रश्न हैं। आपको प्रश्न उत्तर आपको अपनी कॉपी में हेडिंग डाल के अच्छे से नीट एंड क्लीन करना है और मात्राओं की कोई गलती मत करना, ठीक है। और इसको ये भी ठीक लिखना, ये के है, ठीक है, और ये अच्छे से करना। I hope आपको पांचों क्वेश्चन से पूरा पार्ट पता चल गया होगा कि पूरे पार्ट में क्या था, और अच्छे से आप भी याद करना इसको और अपना पार्ट भी अच्छे से पूरा लेसन को अच्छे से कई बार पढ़ना, ठीक है बेटा। Okay, bye.